साथियों, गरीब का पैसा, गरीब के पांस जाए, गरीब के लिए खर्च हो, और कोई बिचोलिया, बीच में वो पैसे लूटे नहीं, यही मोदी की विशेस्ता है. अब आप देखिए, आईश्मान भारत योजरा के तहट बोदी ने, पांच लाख रुपे तक क्या मुप्त इलाज की गारंटी कार्ड दिया है, अगर यह आईश्मान कार्ड नहीं होता, तो एक लाख करोड रुपे से जादा गरीबों को, बीमारी में अगर कोई खर्च के जरुत होती, तो करीब करीब एक लाख करोड रुपिया, यह मेरे मध्यमबर्ग और गरीब परिवार की जेब से जाता है. वो पैसा बच गया, भाजपाज सरकार ने देश में सस्ती दवाओं वाले दस हजार जन अउस्दी केंद्र भी खोले, इन जन अउस्दी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट के साथ जबाईया दी जा रही हैं, और इतनी बड़ी माता है बेहने हैं, अगर कहीं पर भी बॉड लिखा हैं ने 10% डिसकाउंट, तो पहले वहीं लेने जाएगे, ऐसा ही होता है ना, साड़ी लेने जाएं, और एक दुकान पर लिखा है 10% डिसकाउंट, तो चलो भाई उदर नहीं जाना है, पहले यहां जाएगे, यह मोधी दवाई में 80% डिसक के 25,000 करोर रुपे से जादा खर्च होने से बचे हैं, और मेरे परिवार जनों, जब इलाज पर खर्च बचता है, तो इसका मतलब सिर्फ पैसे की बचत होती है, इसा नहीं है, एक तो गरीब, और हमार यहां तो हमने देखा है, परिवार में कोई मा, कोई बेहन, बिमार हो हो जाए, तो घर में किसी को पता ही नहीं चलने देती है, कितना ही दर्द होता हो, कोई काम करती रहती है, बताती रही है, क्यों, उसके मन में रहता है, कि अगर परिवार में बच्चों को बिमारी का पता चल जाएगा, अस्पताल जाएंगे, लाखों रुप्या खर्च हो जाएगा, बच्चों के सर पे कर्ज चड़ जाएगा, तो मास होती है, कि मुझे बच्चों के सर पे कर्ज नहीं होने देना है, भगवान जितने दिन जिन्दा रखेगा, रखोंगे, मुसिबत जेल लूगे, दबाई भले ना हो, लेकिन बच्चों को मुसिबत में नहीं डालूँगा, ये मेरे देश की माताओं बेहनों का स्वभाव है, लेकिन मेरी माताओं बेहने, आपका एक बेटा दिल्ली में बैठा है, वो आपकी पिड़ा को समझता है, मेरी कोई मा, कोई बहन, बिमारी जेलती जेलती जिन्दगी काटे, ये उसका बेटा सहन नहीं सकता, और इसलिए आउश्वान योजना से सिरफ पैसे बचते ऐसा नहीं, पूरा परिवार बच जाता है, परिवार के सपने फिर से जिन्दा हो जाते है, परिवार फिर एक बार खुशाल हो जाता है, नई जिन्दगी जीना शुरू कर देता है, साथ्यों देश भर के गरीब परिवारों को अपना पक्का घर मिले, ये गारंटी भी मोदी ने दिये, पि-म आवाज की जोजना पर ही अभी तक, चार लाग करोड रुपिये सरकार खर्च कर चुकी है, आंकड़ा याद रहेगा आपको, कितना, जरा बोलना पड़ेगा बई, कितना, इधर वाले, बोलो ना, कितना, जो पत्रकार है उनको बोलने की जरुदे वो तो लिख लेंगे, जो पत्रकार नहीं है वो बोले, कितना, चार लाग करोड रुपिया, लोग राम मंदिर बन रहे हैं, उतकी तो चर्चा कर रहे हैं, चार करोड लोगों के गर भी बन रहे हैं, लाखो करोड खर्च करके गर बन रहे हैं, सवचालय हो, उजवला का मुप्त गैथ कनेक्शन हो, इस पर भी हजारों करोड रुपिया का निवेश सरकार ने किया हैं, हाल में, उजवला की लाभारती बहनों के लिए, सिलेंडर पान सो रुपिया तक सस्ता कर दिया गया है, यानि हमने गरीबों को सुविधाएं भी दी हैं और उनका पैसा भी बचाया है, मेरे परिवार जनों, कॉंग्रेस का इतिहास, डगर डगर पे जूठ बोलना, लोगों को भनमीत करना, और बिल्कुल चहरे पर कोई असर ही नहीं, इतना आराम से जूठ बोल लेते, उन्होंने गरीबों से जितना जूठ बोला हैं ने पिछले 50-50 साल में, आप कलपना नहीं कर सकते, कॉंग्रेस से गरीबों से जूठ बोला, माइलाओं से जूठ बोला, नवजवानों से जूठ बोला, कॉंग्रेस देखिशानों से, कर्ज माफी की वादे किये, जूठ बोलने की हिम्मत देखिए उनकी, और उनको लगता है देश की जनता पहली की तरह यही है बली बोली है अब तो मेरे देश का नौजवान जाग चुका है उसके मोबाइल में सारी जानकरिया होती है वो परिवाल को कहता है ये कॉंग्रेस वाले जूटे है भाईयो बैनो आज भी कॉंग्रेस यही कर रही है इन होने 5 साल पहले 2008 में कहा था दस दिन में कर्ज बाप करेंगे लेकिन 15 महने में भी उनको सरकार से चलाने का मोका मिला कुछ भी नहीं किया वहीं भाजपास सरकार जो कहती है वो करके दिखाती हैं दंके के चोड़ पे करते हैं हमने किसानों को प्रदान मंत्री सम्मान योजना किसान सम्मान योजना की तहट उसके खाते में पैसा जमा कर रहे हैं और साल में तीन बार करते हैं अब तक कितना किया हैं मालूम आपको मालूम है भूल जाते हो ना मैं बताता हूँ याद रखोगे याद रखोगे जरा हाथ उपर करके बताओ याद रखोगे हमने पी-एम किसान सम्मान निजी के तहट इस देश के किसानों के बैंक खातों मैं सीधा दो लाग साथ हजार करोड रुपिया जमा करवाया है सीधी मदद बेजी है और मैं सीधी में बोल रहा हूँ सीधी मदद बेजी है पी-एम किसान सम्मान निजी के 20,000 करोड रुपिये एम-पी के किसानों के खाते में भी गए है हर किसान को 28,000 रुपिये उसके खाते में मिले है अगर कॉंग्रेस होती तो उनके तो एक परदानमंत्री पब्लिक ली कहते थे कि एक रुपिया भीटते हैं तो पंदरा पैसा पहुंचता है अगर ये पैसे उनके जमाने में गए हो तो कितने रुपिये पंजा खा जाता है कौन सा पंजाई पैसे मार लेता वही जब ऐसे काम होते हैं लोगों की बलाई के लिए काम होते हैं सिर्फ और और सिर्फ देश का भला करने का इरादे से काम होते हैं तब ही लोग कहते हैं MP के मन में MP के मन में